हेलो एंड welcome, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel vet view Hindi पे, जहां पे हम animal world के सफ़र पे चलते हैं एक एनिमल डॉक्टर के साथ और हम उसका व्यू देखते हैं। एंड अपने बारे में बता दूं मैं कि मैं veterinary BVSc and AH Banaras Hindu university का स्टूडेंट हूं और आज हम देखेंगे AKC American Kennel Club ranking की number 1 breed of dog Labrador retriever. और आज हम इसके बारे में जानेंगे, इसका introduction देखेंगे और इसका real life view देखेंगे और एक वेटनरियन व्यू देखेंगे। तो हमारी ये वीडियो 3 पार्ट में डिवाइड होगी, जिसमें पहले में हम introduction, दूसरे में real life view और तीसरे में veterinary व्यू देखेंगे हम। तो हम अपने चलेंगे अब पहले पार्ट पे, इंट्रोडक्टरी पार्ट। तो हम इस ब्रीड की introduction में देखेंगे तो ब्रीड लाइफ स्पैन देखेंगे और हाइट, वेट, कलर, प्राइसेस के बारे में जानेंगे। तो ब्रीड की बात करें तो ये ब्रिटिश ब्रीड है। एंड लाइफ स्पैन देखें कि कितना उम्र है इसकी, तो इसकी उम्र 12 से 14 वर्ष है। और अगर हम इसका कलर देखें तो ये मेनली 3 कलर में प्रेजेंट होता है और इन्हीं कलर के सेट्स में भी होता है ये। और इसके कलर है ब्लैक और ये येलो में भी प्रेजेंट होता है जैसा कि आप चित्र में देख सकते हैं, और ये चॉकलेट कलर में भी प्रेजेंट होता है। हम यहाँ पे ध्यान देंगे जो ब्लैक कलर और येलो कलर है, इनसे जो चॉकलेट कलर वाला है उसकी उम्र इन दोनों कलर से थोड़ी सी कम होती है। अब हम बात करेंगे हाइट की। हाइट इम्पॉर्टेंट होता है देखने के लिए हमें कैसा ब्रीड चाहिए। तो ये medium to large size breed होता है और इसका हाइट 55 सेंटीमीटर होता है मेच्योर होने पे। और मेच्योर होने पे अगर इसका हम वेट देखें कि ये कितना वेट होता है तो हमें कैरी करने के पता चलता है इससे, तो ये 30 kg के अराउंड होता है। प्राइस देखें तो ये पेरेंट के पेडिग्री पे डिपेंड करता है और ब्रीड कैसी हुई है ब्रीडिंग उस पर भी डिपेंड करता है, तो ओवरऑल क्वालिटी पर डिपेंड करती है इसकी प्राइस। अब हम चलेंगे अपने वीडियो के नेक्स्ट पार्ट पे, जो है इसका real life view, मतलब एक रियल लाइफ में इसको क्या चाहिए और कैसा है ये। तो स्पेस रिक्वायरमेंट की बात करें तो ये मीडियम टू लार्ज साइज़ है, तो इसको स्पेस चाहिए, लॉन हो आपके पास जैसे ही एक्सरसाइज वगैरह कर पाए, क्योंकि इनमें हमारा जो सेकंड पार्ट है उसमें हम देखेंगे कि ये ट्रेवलिंग जो है उसमें इसको बचपन से एडेप्टिव कराइए, नहीं तो ये प्रॉब्लम क्रिएट करता है कार वगैरह में इधर उधर जाने में। और एक्सरसाइज में देखें तो एक्सरसाइज ज़रूरत पड़ती है क्योंकि इसमें ओबेसिटी, मोटापा का प्रॉब्लम आता है, अगर ये एक्सरसाइज ना करे तो फिर ये अच्छे भी नहीं दिखते।
<clears throat> कोट की बात करें अगर हम, तो इसका coat short, dense and dual coated होता है और इसका कोट जो होता है वो वाटर रिपेलेंट भी होता है। शेडिंग की बात करें तो 1 ईयर में 2 टाइम्स होता है मेनली, और शेडिंग भी अच्छा खासा होता है इसमें। तो इसका भी आप ध्यान रख सकते हैं कि आपके बेड, टेबल, हर जगह फर्श पे मिल सकता है आपको इसके बाल। किड्स के साथ देखें तो बहुत अच्छे कंपेनियन होते हैं, लवेबल होते हैं, प्लेफुल होते हैं और Intelligent तो होते ही हैं, इसीलिए तो ये नंबर 1 है वर्ल्ड में। अब इसका हम देखेंगे एक veterinary व्यू। तो veterinary व्यू का, अपना vetview का पहला सजेशन कि आप कोई भी पप्स यानी पपी ख़रीदने जाएँ तो हम ध्यान रखें कि ये एटलीस्ट 8 वीक का हो, 8 सप्ताह का कम से कम हो ये। और health इशू में ध्यान रखें तो हमेशा ब्रीड अच्छी लें, मतलब labrador का प्राइस का ना देखें और इसका अच्छा ब्रीड लें, क्योंकि इसमें इनहेरिटेड डिसऑर्डर होते हैं। अगर आप सस्ते 5,000 10,000 का कोशिश कर लेंगे तो इनमें प्रॉब्लम आ सकती है। और एक्सरसाइज कराते रहिए ऑब्सेसिव चीज़ बचने के लिए। pure breed की बात करें तो हम कैसे पहचानेंगे उन्हें, तो pure breed पहचानने के लिए आप उनके फ़र को छूइए, वो शॉर्ट एंड थिक होने चाहिए। कोट जो है वाटर रेजिस्टेंट होगा और जो टेल होगी वो थिक होगी, पतली नहीं होगी, वो थिक होगी और स्टर्डी होगी। अगर हम बात करें वो पपी का तो कई कलर में प्रेजेंट वो नहीं होगा, वो एक सिंगल कलर में प्रेजेंट होगा, black, chocolate brown and golden yellow mainly इन्हीं कलर में होगा वो। हमारा ये वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। एनिमल्स जो होते हैं वो हमारे अच्छे दोस्त होते हैं। क्यों? क्योंकि हमसे वो क्वेश्चंस नहीं करते और ना ही हमें क्रिटिसाइज करते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, ऐसे ही वीडियो के लिए चैनल सब्सक्राइब करिए। आपका धन्यवाद।